दोस्तों नमस्कार। दोस्तों, यह सच है कि जामुन वृक्ष पूरा का पूरा ही गुणों की खान होता है। इसके विभिन्न भागों में कई कीमती स्वास्थ्यवर्धक रासायनिक तत्व पाए जाते हैं, जिनमें जामुन फल में प्रोटीन, वसा, carbohydrate, vitamin A, vitamin B, vitamin C, oxalic अम्ल, गैलिक अम्ल तथा टैनिन आदि तत्व पाए जाते हैं। दोस्तों, इसके बीजों में कैल्शियम व प्रोटीन की विशेष मात्रा होती है। यही नहीं, सबसे खास पदार्थ जिसे जम्बुलिन ग्लूकोसाइड्स कहते हैं पाया जाता है, जो मधुमेह को नियंत्रित करने की क्रिया में बहुत बड़ी भूमिका अदा करता है। बीज चूर्ण मूत्र की अधिकता में भी अमृत जैसा कार्य करता है। तो दोस्तों, रोगी को इससे बहुत आराम मिलता है। यही नहीं, स्त्रियों की कमर कटने, ल्यूकोरिया तथा महीना अधिक आने की जो परेशानी है उसमें भी बीजों का चूर्ण बड़ा लाभ करता है। दोस्तों, जामुन पत्रों की बात करें तो जामुन के पत्रों का चूर्ण स्वरस शरीर की बढ़ी गर्मी व गर्मी के कारण होने वाले जो रोग हैं, जैसे नक्सीरी छूटना, चमड़ी के रोग होना आदि में बड़ा लाभ करता है। दोस्तों, जामुन पत्रों से तेल भी बनाया जाता है, जिसकी मालिश करने से त्वचा के समस्त रोगों में अद्भुत लाभ होता है। दोस्तों, जामुन ठंडी प्रकृति की होती है। दोस्तों, जामुन छाल की बात करें तो जामुन की छाल भी कितने ही रोगों में और कितने ही आयुर्वेदिक प्रयोगों में, औषधियों में प्रयोग की जाती है। इसकी छाल के काढ़े से कुल्ला करने से दांतों की जो सभी समस्याएं हैं, मसूड़ों का फूलना आदि में बहुत लाभ होता है तथा दोस्तों, दांत में मसूड़ों के रोग दूर हो जाते हैं, दांत मसूड़े स्वस्थ व ताकतवर बन जाते हैं। दोस्तों, मधुमेह रोगी के लिए यह जम्बू बीजादि चूर्ण बहुत लाभ करता है। इसके लिए जामुन बीज, गुड़मार बूटी, पका सूखा आंवला तथा आम की जो गुठली होती है उसकी गिरी, सभी चारों औषधियों को बराबर मात्रा में मिलाकर चूर्ण बना लें और इसमें 50 ग्राम शुद्ध हल्दी मिलाकर रख लें। दोस्तों, बस यही है जम्बू बीजादि चूर्ण। इस चूर्ण को 3 से 5 ग्राम की मात्रा में सेवन करने से मधुमेह रोगी को लाभ होता है। दोस्तों, अगर कान से पस मवाद आती है तो जामुन की गुठली चूर्ण तथा सरसों के तेल दोनों को पकाकर उसको छानकर एक शीशी में रख ले। बस दोस्तों, इस तेल को कान में डालने से बड़ा लाभ होता है और कान से पीव मवाद आने की जो परेशानी है वो दूर हो जाती है। दोस्तों, अगर स्वप्न दोष की परेशानी है, युवाओं को परेशानी होती है तो जामुन की गुठली चूर्ण तथा त्रिफला चूर्ण दोनों को समान मात्रा में मिलाकर रख लें और इस चूर्ण को 5-5 ग्राम की मात्रा में यानी आधा आधा चम्मच की मात्रा में सुबह शाम पानी के साथ सेवन करने से स्वप्न दोष की जो परेशानी है वो दूर हो जाती है। दोस्तों, अगर मुंह पाक यानी मुंह में छाले हो गए हैं, मुंह आने की समस्या हो गई है तो जामुन के कोमल पत्तों के रस से कुल्ला करने से लाभ हो जाता है और मुंह पाक रोग ठीक हो जाता है। दोस्तों, अगर दस्त लगे हैं तो जामुन के कोमल पत्रों का रस शहद के साथ पिलाने से भयंकर दस्त भी बंद हो जाते हैं। इस प्रकार दोस्तों, जामुन के वृक्ष के अनेक स्वास्थ्यकारी प्रयोग हैं जो बहुत ही गुणकारी हैं, बहुत ही लाभकारी हैं। अतः प्रकृति की नेमत कहें जामुन के वृक्ष को तो गलत नहीं होगा। तो दोस्तों, जड़ी बूटियों का प्रयोग करें और अपने में अपने परिवार के स्वास्थ्य की रक्षा करें। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं एक और अद्भुत जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय आयुर्वेद।